तो कैसे भाई लोग, जो एआई कॉइन्स है उसका जो ट्रेंड है वो खत्म नहीं हो रहा है और जो लोग भी इसमें पैसे लगा रहे हैं वो हमेशा प्रॉफिट कमा रहे हैं। अगर आप हिस्टोरिकल डेटा देखते हैं, चाहे दो महीने पहले के देखें, तीन महीने पहले का देखें, जो एआई कॉइन्स में लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं उनका पैसे डबल हो रहे हैं। तो ऐसे में जो एआई कॉइन्स है आप भी उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कौन सा एआई कॉइन्स आपके लिए बेस्ट हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप फाइव ऐसे एआई कॉइन्स बारे बताऊंगा जिसमें अगर आप आज पैसे लगाते हैं तो एक दो महीने में निश्चित आपको बड़ा प्रॉफिट मिल सकता है। सबसे पहले बात करते हैं जो एआई कॉइन्स का ट्रेंड है वो कभी रुकने वाला क्यों नहीं है, क्योंकि जो एआई है वो लगातार जो हमारे यूथ है उसमें इंक्रीज होता जा रहा है, एआई का यूज बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। और अगर बात करें गूगल का एक नया एआई सर्च आ गया और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे एआई को लेकर आ रही हैं, तो जो एआई का ट्रेंड है वो कई सालों तक खत्म होने वाला नहीं है। तो ऐसे में जो एआई वाले प्रोजेक्ट्स हैं आपको हमेशा प्रॉफिट देते रहेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जो एक नंबर की कॉइन है, और यहाँ पे रैंकिंग में नहीं कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे नंबर वाइज बता रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच। ऐसा नहीं कि एक नंबर बोल दे तो यही सबसे बेस्ट है। तो यहाँ पे मैं करेक्शन कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो एक नंबर की कॉइन है नियर प्रोटोकॉल इसका नाम है, और अगर हम अभी करंट प्राइस की बात करते हैं तो लगभग आठ डॉलर का है। और अगर हम एक मंथ का डेटा देखते हैं तो एक महीने पहले जिन लोगों ने इस पे इन्वेस्ट किया होगा उसका पैसा 50 परसेंट के ग्रोथ पे है। एक महीने पहले ये कॉइन 5.5 यूएस डॉलर का था। अब अगर बात करते हैं, जो लोग ये नहीं जानते ये नियर प्रोटोकॉल है क्या, यहाँ पे क्लियर हम आपको बता देते हैं। तो नियर एक ऐसी ब्लॉकचेन है जो खास तरीके से स्केलेबल और डेवलपर फ्रेंडली होने के लिए बनाई गई है, और इसका जो मकसद है ऐसी नेक्स्ट जनरेशन डी एप्स बनाने का प्लेटफॉर्म बनाना है जिसमें एआई वाली भी शामिल है। इजी टू यूज होने और बढ़ते हुए इकोसिस्टम की वजह से नियर का क्रिप्टो स्पेस में एक प्रॉमिसिंग प्लेयर है और काफी ज्यादा इसकी वैल्यू है। और अगर हम इसके मार्केट कैप पे जाते हैं आपको क्लियर दिख रहा होगा जो इसका मार्केट कैप है लगातार इंक्रीज हो रहा है। और मार्केट्स पे क्लिक करते हैं लगभग ये हर एक्सचेंज पे अवेलेबल है, तो आराम से आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको अभी इन्वेस्ट नहीं करना है, लगता है कि आपको ट्रैक करना चाहिए, हो सकता है इसमें डंप मिलेगा, तो सिंपल आप इसको ट्रैक भी कर पाएंगे। तो ये जो कॉइन है इसको आप यहाँ पे अपने वॉच लिस्ट में रखिए, इसको यहाँ पे ट्रैक कीजिए और देखते रहिए इस कॉइन में क्या मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। ये आई कॉइन्स आपको अच्छा प्रॉफिट देगा। चलिए बढ़ते हैं जो नंबर दो पे cryptocurrency है उसके बारे में जानते हैं। अब यहाँ पे जो नंबर दो पे cryptocurrency है उसका नाम है इंटरनेट कंप्यूटर, और इसके बारे में हर कोई जानता था। एक टाइम में जब आया था तो मार्केट में बाढ़ सा ला दिया था, लेकिन अभी इस कॉइन का क्रेज फिर से बढ़ने वाला है। अगर हम एक साल का डेटा देखते हैं तो ये जो कॉइन लोगों ने बोला था डेड हो गया था, इसने रिकवरी दिखाई, चार डॉलर से तीन डॉलर से लगभग चला गया था दो तीन डॉलर तक। उसके बाद ये टेन एक्स का प्रॉफिट दे चुका है, लगभग तेरह से चौदह डॉलर के बराबर ये जा चुका था। तो नियर प्रोटोकॉल की बात करते हैं, अगर एक साल का जो हमारा डेटा है उसमें यहाँ पे क्लियर है कि दो से तीन डॉलर ये चला गया था, उसके बाद ये उन्नीस डॉलर चला गया, तो लगभग यहाँ पे ट्वेंटी एक्स का रिटर्न दे चुका था। मतलब जो कॉइन डेड बोल रहे थे उसने मार्केट में रिकवरी दिखाई और उसने बेयर मार्केट को सर्वाइव किया। तो अभी ये कॉइन जो है एक महीने का डेटा बस दस परसेंट का है, लेकिन मैं वो आपको रिकमेंड करूंगा इसमें आप ट्रैक कीजिए और इन्वेस्ट कीजिए। और इंटरनेट कंप्यूटर के बारे में जो लोग नहीं जानते तो क्लियर मैं बता दूं कि इंटरनेट कंप्यूटर है क्या और कैसे वर्क करता है। इंटरनेट कंप्यूटर एक बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है जो पूरी दुनिया में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर आधारित है।
एक कंप्यूटिंग नेटवर्क बनाना चाहता है, ये डेवलपर के ऐसे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाने की इच्छा देता है जो बहुत ज़्यादा कंप्यूटिंग पावर यूज़ कर सके। जैसे ये अच्छी एआई एप्लीकेशन बना सकती है। आईसीपी का ये इनोवेशन, आईसीपी का ये जो इनोवेटिव अप्रोच कर लोगों को एक्साइटेड करता है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आईसीपी में लोग इंटरेस्ट दिखाते हैं। प्लस यहाँ पे अगर बात करते हैं इसके मार्केट कैप की, तो मार्केट कैप में जो डाउनफॉल हमें देखने को मिला है, लेकिन अभी जब इसको सपोर्ट मिला अपने बेस्ट सपोर्ट एरिया पे, उसके बाद ये ऊपर भी गया। तो ओवरऑल मैं यही बोलूँगा कि इंटरनेट कंप्यूटर भी एक अच्छा प्रोजेक्ट है जिसको मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। नंबर थ्री का जो प्रोजेक्ट है आर एन डी आर, और काफ़ी वायरल हुआ था और हाल ही के दिनों में बहुत प्रॉफिट भी दिया था, और ये भी एक ऐसा प्रोजेक्ट है। और अगर हम आर एन डी आर की बात करते हैं तो क्लियर यहाँ पे मेंशन है ये करता क्या है, क्योंकि अगर आपको पता है वो कॉइन करता क्या है तो आपको काफ़ी हेल्प मिल सकती है। तो आप यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं जो आर एन डी आर है वो करता क्या है। मैं आपको फिर भी जूम करके अच्छे से आपको बता दे रहा हूँ ये आर एन डी आर करता क्या है। तो R N D R computer graphics को रेंडर करने की एक डिसेंट्रलाइज नेटवर्क है और यहाँ पे ये अलग अलग जी पी यूज की पावर लेकर काम चलाता है ताकि कम दाम में हाई परफॉर्मेंस रेंडरिंग दे सके। एआई का यूज रियलिस्टिक ग्राफिक्स बनाने में बहुत हो रहा है और आर एन डी आर का नेटवर्क इससे बहुत बड़ा है और स्पेस में अगर बात करें क्रिप्टो स्पेस में ये खतरनाक प्लेयर बन सकता है। तो आर एन डी आर को आप हल्के में मत लो, ये ऐसा ए आई कॉइन है जिसमें आपको जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए और ट्रैक जरूर करना चाहिए, क्योंकि जो डेटा है वो काफी खतरनाक है। बेयर मार्केट में सर्वाइव किया, दो डॉलर का था और एक साल का जो ऑल टाइम डेटा है वो थर्टीन यूएस डॉलर का है। तो आई थिंक ये टोकन है जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो चौथे नंबर का कॉइन है द ग्राफ जेआरटी एआई का जाना माना नाम, इसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। और आई थिंक मार्केट्स की बात करते हैं, ये हर एक्सचेंज पे अवेलेबल है। ग्राफ का ही बात करते हैं, करता क्या है, तो ग्राफ ब्लॉकचेन डेटा को इंडेक्स करने वाला एक डिसेंट्रलाइज प्रोग्राम है और आई थिंक इसका जो यूज केस है काफी फ्यूचर में है। और मुझे ऐसा लगता है कि जो जीआरटी है, अगर आप एआई कॉइन्स पसंद करते हैं तो जीआरटी जो है उनमें काफ़ी वैल्यू रखता है। रैंकिंग इसकी इंक्रीज हुई थी मार्केट के हिसाब से, तो अच्छा प्लेयर है। मतलब मैं एआई कॉइन्स मार्केट में बहुत सारे हैं, लेकिन मैं उनको रिकमेंड कर रहा हूँ जिनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, जिन पे लोग ट्रस्ट करते हैं और ऐसा ना हो कि वो डूब जाए। लो कैप एआई कॉइन्स में रिस्क तो रहता है, लेकिन इन कॉइन्स में उतना रिस्क नहीं रहता, तो आपको प्रॉफिट मिलता ही मिलता है। एक महीने पहले जिन लोगों ने लगाया है एटलीस्ट वो थर्टी टू परसेंट के प्रॉफिट में है। मतलब आप अगर पैसा लगाते हैं तो आपका पोर्टफोलियो प्रॉफिट में ही दिखेगा, इसीलिए मैं इन कॉइन्स को रिकमेंड आपको कर रहा हूं। अब यहाँ पे जो फिफ्थ नंबर की कॉइन है वो सिंगुलरिटी एनईटी है, जिसको हम एजिक्स के नाम से जानते हैं और आपको ये आराम से हर एक्सचेंज में मिल जाएगा। डेटा बुरा नहीं है एक महीने का, 23% के ग्रोथ पे है, अभी एक डॉलर को ये क्रॉस नहीं किया, लगभग क्रॉस भी कर सकता है। लेकिन एक साल का डेटा देखते हैं तो इसका भी परफॉर्मेंस शानदार रहा है। लगभग एक साल में इसने अपने प्राइस से टेन एक्स का रिटर्न दिया है। यहाँ पे वन पॉइंट थ्री डॉलर तक ये पहुंच गया था। तो जाहिर सी बात है ये प्रोजेक्ट अच्छा है। और अगर हम बात करें इसके प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल लेते हैं, ये करती क्या है, ये एआई सर्विसेज और टूल्स के लिए एक डिसेंट्रलाइज मार्केट प्लेस बनाना चाहता है, एक बड़ा प्लेयर बन सकता है। आई थिंक ये टोकन जिसको मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ इसका हिस्टोरिकल डेटा अच्छा है और इसकी ऊपर भी आप रिसर्च करेंगे तो अच्छा पाएंगे। रैंकिंग भी इसकी अच्छी है, अगर मार्केट कैप के हिसाब से रैंकिंग करते हैं तो सेवेंटी नंबर पे है। अच्छा प्रोजेक्ट है।
और जो सर्वाइव किया है बेयर मार्केट में वो हीरो है। लेकिन मैं यही बोलूँगा कि आप इन्वेस्ट करने से पहले अपने साइड से रिसर्च कर लें। मैं कोई यहाँ पे financial adviser नहीं हूँ, मैं जो भी करता हूँ अपने रिसर्च के हिसाब से करता हूँ। तो मैं कोई यहाँ पे financial advice आपको नहीं देना चाहता, जो भी रिसर्च है वो मेरा खुद का है। तो फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही है, आऊंगा नए वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।